चिकन की आपने बहुत सारी रेसिपी ट्राई की होगी, लेकिन एक बार मेरी तरीके से ये chicken recipe एक बार ज़रूर ट्राई करना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Tangy chicken masala. तो उसके लिए हमने कढ़ाई के अंदर तेल गरम कर लेना है, आधा चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे। जीरा जैसे ही तड़कने लगेगा हमने डाल देना है एक छोटी इलायची, लौंग और दालचीनी का टुकड़ा। एक मिनट के लिए हमने अच्छे से भून लेना है। उसके बाद हमने तीन बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है और उसको हल्का सा पिंक होने तक उसको भी हमने अच्छे से भून लेना है। जैसे ही हमारा प्याज भुन जाएगा, अब इसके अंदर हमने डाल देना है ginger-garlic paste. तो मैंने यहाँ पे स्मिथ जोन का ginger-garlic paste ले लिया। इसकी खुशबू और स्वाद बहुत ही अच्छा है और ginger-garlic paste तो हर रेसिपी की जान ही होती है। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे ginger-garlic paste ले लिया है, उसको भी हमने एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। जैसे ये भुन जाएगा उसके बाद हमने डाल देना है चिकन। तो चिकन को मैंने बिल्कुल अच्छे से धो के ले लिया है। कढ़ाई के अंदर चिकन डालकर इसको अच्छे से हमने प्याज और ginger-garlic paste में मिक्स कर देना है। जैसे ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी उसके बाद हमने इसके अंदर डाल देना है टमाटर। टमाटर से टैंगी फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पे मैंने पांच बड़े साइज़ के टमाटर को छोटे छोटे पीस में कट करके डाल दिया है। थोड़ी सी मैंने हरी मिर्च ले लिया है जिसको मैंने रफली चॉप करके डाला है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है और ढक के हमने दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है, हल्का सा टमाटर को गलने तक। यहाँ देखिए अच्छे से गल चुका है, एक बार हमने चला लेना है। जैसे ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी उसके बाद हमने डाल देना है मसाले। तो यहाँ पे मैंने कुछ पिसे हुए मसाले ले लिए जिसमें धनिया पाउडर ले लिया है, garam masala, थोड़ा सा जीरा पाउडर, chicken masala ले लिया है, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा लिया है। ये सारे मसाले हमने इसके अंदर डाल देना है, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना और कमेंट में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पे सारे मसाले डालने के बाद इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। चिकन को पकाने के लिए और हल्की सी ग्रेवी के लिए इसके अंदर हमने पानी डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी डाला है, इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। जैसे ही मिक्स हो जाएगा इसको ढक के लास्ट हमने पाँच मिनट के लिए और पका लेना है। तो हमारा चिकन बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो ग्रेवी है वो हल्की सी गाढ़ी हो गई है। तो एक बार हमने इसको चला लेना है और इसको धनिया पत्ता से garnish कर लेंगे। तो बनकर तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी Tangy masala chicken. खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पे देखिए मैंने धनिया पत्ता को अच्छे से मिक्स कर दिया है पूरे चिकन के अंदर। इस समय हमने फ्लेम को बंद कर देना है क्योंकि हमारा जो चिकन है बहुत ही अच्छे से पक चुका है। आप इसे रोटी के साथ खा सकते हो, चावल के साथ खा सकते हो, दोनों के साथ ही बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।